के काई साल वैल्कम बैक टो माई चैनल टो गाई स आज की मैंने जित्ते भी आज सक व्लॉग बनाएं सारे में बहुत खुशी में बनाए बट यह भाला व्लॉग मेरा बहुत ही सद़ा दुख में है क्योंकि आज मेरी जीजों की डेथ हुए वे दो महीने हो गए हैं तो हम बहुत दुखी हैं हमारे घर पर जो भी ऐसा माहौल है इस वक्त मैं बहुत जादा दुखी हूँ और मेरी सिस्टर तो खेर दुखी होगी यह आप सब जानते हो तो एक्षिली इस वजह से हम मैं व्लॉग भी नहीं मैं व्लॉग तो वैसे भी बहुत कम बनाते हूं आजकर तो तो फ्रेंड्स में सबसे पहले यही कहना चाहते हूं उन लोगों को थेंक्यू कहना चाहते हूं जो हमारे साथ इस दुख में खड़े हुए जिन क्योंकि एक्शली कोई अपने अपनी उमर का जाता है आदमी तो उस आदमी का दुख हमें होता है बट ये है कि वो अपनी उमर काटके जाता है बट जो मेरी जी जो गए है वो 43 years में गए है तो मतलब कि हमने सोचा नहीं था कि ऐसा हो जाएगा सोचा क्या हमने कभी ख्याल में भी भी नहीं आया हमारे कि ऐसा हो जाएगा तो suddenly यह सब चीश उसे बाहर लेकर आ रहे हैं तो मैं पूरी अपनी कोशिश करती हूँ कि मैं देदी को इस चीज़ से बाहर निकालू बट बहुत टाफ होता है यह बहुत बड़ा दुख है मैं तो यही मांगती है भगवान से कि किसी की जिन्दगी में ऐसा ना हो बट मुझे लगता है कि यह दुनिया ही ऐसी है शायद हमें हर स्थिती के लिए रेडी रहना चाहिए क्योंकि और अपने आपको बहुत स्ट्रॉंग बनाना चाहिए क्योंकि इस वक्त हम अपने होश भी खो बैठते हैं मतलब हमें कुछ नहीं पता चलता है हमें क्या करना है मतलब कुछ भी हो सकता है तो इसलिए गाइस मैं आपको यही बोलती हूँ कि स्ट्रॉंग रहे हैं हर स्थिती को फेस करने के लिए आपने आपको रेडी रखे हैं कभी भी कुछ भी हो सकता है यह लाइफ है लाइफ का कुछ पता नहीं है क्योंकि हमने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा भी हो सकता है और ऐसा हमारे साथ हुआ है यह चीज़ हमें एक्सेप्ट करनी पड़ेगी ख्याल आता है मतलब बहुत दुख होता है तो वो चीज़ मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकती हूँ कि कितना जादा दुख होता है मतलब कितना जादा दुख होता है तो यह चीज़ ख्यार मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकती हूँ ख्यार आप लोगों को कई लोगों को बहुत दुख हो आई इस चीज़ का मेरी जीजू के जाने का तो ख्यार मैं ज़्यादा नहीं पूलना चाहती हूँ तो गाइस मैं थैंक यू बोलना चाहती हूँ जो लोग भी आप इधर आएं हमारे घर पे आए या वहाँ पे आए और हमें मतलब कई लोग हमारे घर नहीं आपाई तो उन्होंने फॉन पे हमें मतलब हिम्मत दी समझाए हमें उस टाइम दो बाते भी बोली जाये तो भी बहुत बड़ी लगती है कि नहीं ये लोग हमारे साथ है ये लोग हमारे पास आए इन लोगों ने हम मतलब ये चीज़ हमें जानते हैं क्योंकि गाइस इस चीज़ का मैं खेर बता नहीं सकती है हमें कितना दुख हुआ है एनिवेस तो मैं अपना व्लोग कहीं स्टॉप करती हूँ तो आज मैं जुस्ट ऐसी बैटी भी थी तो मैंने सोचा आप रोमों से बात करूँ इससे ज़दा मेरे में बोलने में मैं घर का महौल अच्छा करने की कोशिश कर रही हूँ कि दी को भी सामने लाऊं या दी से भी आप लोगों की बात कर वाऊं बट वो नहीं करेगी क्योंकि उसको कैमरा फेस वो कैमरा फेस नहीं कर पाएगी मझे पता है बट मैं हूँ मैं करूँग चिक्क है गाइस तो गाइस मिलती हूँ मैं आपको नेक्स व्लोग में तो बाई